दोस्तों वेलकम बैक एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raja cricket prediction में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बिग बैश लीग 2022-23 के मैच नंबर 16 के बारे में, जो खेला जाएगा 26 दिसंबर 2022 सिडनी, आ, ये खेला जाएगा एडिलेड स्ट्राइकर और Perth Scorchers के बीच में। इसका जो वेन्यू रहेगा पर्थ स्टेडियम रहेगा, पर्थ के होम ग्राउंड में रहेगा, पर्थ सिटी में रहेगा और जो टाइम होगा इसका तीन बज के पैंतालीस मिनट से होगा। ठीक है, तो वीडियो पूरी देखें, वीडियो में आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी और वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ज़रूरी हमारा WhatsApp नंबर, WhatsApp नंबर आपकी स्क्रीन पर है चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, या आप सेव कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, फोटो क्लिक कर लें, क्योंकि ये आपके बहुत काम आने वाला है। बिग बैश में भी आएगा, आगे पाकिस्तान लीग में आएगा, आईपीएल में भी आएगा। तो टेलीग्राम पर हमें फॉलो करने के लिए वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर ज्वाइन कर लो। किसी भाई को ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है तो डायरेक्टली हमें Whatsapp पर मैसेज कर देना कि राजा भाई आप हमें टेलीग्राम का लिंक Whatsapp पर शेयर कर दो, हम Whatsapp के थ्रू आपको ज्वाइन करवा देंगे। क्योंकि Whatsapp पर ही हमारी विनिंग टीम मिलती है, टीम जीतने के चांसेस कितने हैं वो आपको वहाँ पता चलता है, DREAM11 क्या है वो आपको वहाँ पता चलता है। तो ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम एडिलेड स्ट्राइकर के बारे में। देखो एडिलेड स्ट्राइकर की प्लेइंग इलेवन वही रहेगी जो लास्ट में खेली थी, क्योंकि ये जीत कर आए हैं। ठीक है, तो जीतने वाली टीम कभी भी कोई भी चेंजेस करना नहीं चाहती है। तो एडिलेड स्ट्राइकर में ओपनिंग करते हैं जैक वेदरल्ड और इनके साथ मैथ्यू शॉर्ट। मैथ्यू शॉर्ट बहुत अच्छी फॉर्म में है, ठीक है, और जैक वेदरल्ड का फॉर्म में आना बाकी है, कभी भी आ सकते हैं। अच्छी टीम है, अभी तक चार मुकाबले खेली है, तीन मैच जीती है, एक हारी है, टॉप पर चल रही है, कहाँ ये लास्ट में हुआ करती थी। अब बात करते हैं वन डाउन की क्रिस लिन। क्रिस लिन इस टीम में आए हैं, शायद कह सकते हैं कि लकी हैं इस टीम के लिए, परफॉर्मेंस भी थोड़ी बहुत कर ही रहे हैं और सीजन इनका अच्छा जा रहा है अभी तक। तो तो वन डाउन पर क्रिस लिन आएंगे। नंबर चार की बात करें, बहुत अच्छी फॉर्म में और अच्छे भरोसेमंद बल्लेबाज है एडम हॉस, एक मैच जिताया भी अपनी बदौलत, पारी अच्छी खेल रहे हैं, तो अच्छे बल्लेबाज हैं। नंबर पाँच पर हैं कॉलिन डी ग्राहम ग्रांडहोम, अच्छे बल्लेबाज हैं प्लस फॉर्म में हैं, देख रहे होगे आप हिटिंग करते हैं अच्छी, तो बहुत अच्छी टीम है पाँच नंबर तक। आप छठे नंबर पर आइए थॉमस कैली, थॉमस कैली भी हिटिंग कर लेते हैं। नंबर सात पर इनके विकेट कीपर बल्लेबाज हैरी नेल्सन, मतलब एवरेज बल्लेबाज है लेकिन बल्लेबाज हैं, तो सात नंबर तक प्रॉपर बल्लेबाजी है। नंबर आठ पर हैं इनके राशिद खान, और ये बॉलिंग बॉलर ओनली नहीं है, ये ऑलराउंडर भी हैं, मैच जिताते भी हैं, तो ये बल्ला घुमा लेते हैं, लेकिन सात नंबर तक हम प्रॉपर बल्लेबाजी मानकर चलते हैं। आठ नंबर पर राशिद खान हो गए, नौ पर हो गए वेस अगर, बहुत अच्छे फास्ट मीडियम गेंदबाज हैं, फास्टर हैं, और हेनरी थॉर्टन हैं, अच्छे गेंदबाज हैं, पीटर सिटल हैं, अच्छे गेंदबाज हैं। तो उनकी बैटिंग और बॉलिंग दोनों स्ट्रॉन्ग है। जिस तरीके से इन्होंने परफॉर्मेंस करी है अभी तक, तो भाई ये टॉप फोर की दावेदार अभी तक की टीम तो दिख रही है। आगे हो सकता है कुछ आंकड़े आपको बदलते हुए नजर आएँ, लेकिन हाँ बहुत अच्छा खेल रही है टीम, तो ये पर्थ को टक्कर देने वाली है।
अब बात करते हैं Perth Scorchers के बारे में। देखो, पर्थ की टीम अभी तक तीन मुकाबले खेली है, ये दो जीती है, एक हारी है, ठीक है। और अच्छी टीम है, इनके होम ग्राउंड में मैच है तो ये और भी तगड़ी हो जाती है जब अपने घर में खेलती है, तो मज़ा आने वाला है मैच में। पर्थ की बात करें तो एडम लिथ और फाफ डुप्लेसी ओपनिंग करेंगे। वन डाउन पर निक हॉप्सन है, ठीक है, जो अच्छी पारी खेल रहे हैं वन डाउन पर आकर। नंबर चार पर और पाँच पर इनके बहुत भरोसे वाले बल्लेबाज हैं, जिन्हें पर मैं भी विश्वास करता हूँ। नंबर चार पर है जोश इंग्लिस, नंबर पाँच पर है एस्टन टर्नर जो इसके कप्तान हैं। तो ये पाँच नंबर पर इनके पास प्रॉपर बल्लेबाज हैं और इनके पास नीचे दो गेंदबाजी भी हैं जो बल्लेबाजी कर लेते हैं, आयरन हार्डी हैं और एस्टन अगर हैं। नंबर आठ पर हैं जाल रिचर्डसन एंड नंबर नौ पर हैं जैसन बेनड्रॉप, नंबर दस पर है एंड्रू टाई, नंबर ग्यारह पर है पीटर हेड्सग्लू। बहुत अच्छे मतलब स्पिनर हैं और एक्शन थोड़ा अजीब सा है इनका, लेकिन हाँ अच्छे गेंदबाज हैं। तो ये टीम है जिसमें छः सात बल्लेबाज हैं और चार पाँच इनके पास बॉलर हैं। टीम बहुत अच्छी है, कागजों पर भले ही बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ना दिखे, लगता हो कि मिडिल ऑर्डर स्ट्रॉन्ग नहीं है, नीचे तक डेप्थ नहीं है, लेकिन भाई ये टीम कुछ भी कर देती है। अभी लास्ट मैच में ढाई सौ, दो सौ तीस के आसपास इन लोगों ने अपना रन दो सौ, सवा दो सौ, मतलब सवा दो सौ, दो सौ पच्चीस से दो सौ तीस का स्कोर था, वो स्कोर करा था इन्होंने पहले खेलते हुए। तो बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है। अब बात करते हैं PITCH REPORT के बारे में, पर्थ के बारे में। तो अभी तक डोमेस्टिक के 21 मैच खेले गए हैं, 21, जिसमें 13 मैच जीती है फर्स्ट बैट और 8 मैच जीती है बैटिंग सेकंड, यानी टॉस जीत के यहाँ आपको पहले बैटिंग करते हुए भी टीम दिख सकती है। एवरेज स्कोर की बात करें तो फर्स्ट बैट का एवरेज स्कोर रहता है 167 यानी एक सौ सड़सठ, और हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो पर्थ ने ही बनाया था 213 रन तीन विकेट के नुकसान पर। लोएस्ट स्कोर की बात करें तो वो भी पर्थ का ही है, एक सौ, ये है आपका 79 ओनली, यानी उनासी रन पर ऑल आउट हो गई थी। तो बात करते हैं स्कोरिंग पैटर्न की। 150 से कम जो बने हैं वो चार बार बने हैं, 150 और एक सौ उनहत्तर के बीच का स्कोर चार बार बना है, 170 और एक सौ नवासी का स्कोर के बीच का यानी 172 189 के बीच जो स्कोर बना है वो बना है टेन टाइम, यानी कि हाई स्कोरिंग स्कोर यहाँ पर देखने को मिलते हैं आपको। और हो सकता है इस मैच में भी आपको 175 वाला स्कोर देखने को मिल जाए। अब बात करते हैं एबव स्कोर 190 यानी 190 से ऊपर कितनी बार बने हैं, तो 190 से ऊपर का स्कोर तीन बार बना है तो मैच बढ़िया होगा। अब बात करते हैं हेड टू हेड मुकाबलों की। देखो एडिलेड और पर्थ के बीच अभी तक टोटल 20 मुकाबले हुए हैं। मैंने पहले ही बोला था कि पर्थ को एडिलेड की टीम टक्कर देती है और देख लो आंकड़े भी वही कह रहे हैं। टोटल 20 मैचों में से 10 मैच जीते हैं पर्थ ने और 10 जीते हैं एडिलेड ने। तो मुकाबला बिल्कुल 50-50% का है। ना मैं किसी को उनचास परसेंट बोलूँगा, ना मैं किसी को इक्यावन परसेंट बोलूँगा। बस थोड़ा सा होम ग्राउंड की वजह से थोड़ा हम फेवर कर सकते हैं कि हाँ चलो पर्थ का कर लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि पर्थ ये मुकाबला जीत चुकी है। ये मैच टक्कर वाला होगा, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, मैच में मज़ा आएगा, सब लोग ज़रूर इंजॉय करें।
अब बात करते हैं की प्लेयर्स के बारे में। की प्लेयर्स देखो एडिलेड स्ट्राइकर के वही हैं, जैक वेदरल्ड हैं, मैथ्यू शॉर्ट हैं, दोनों को की प्लेयर्स में डाला है मैंने। अब आप सोच रहे होंगे यार मैं की प्लेयर्स में क्यों डाल रहा हूँ वेदरल्ड को, ये फॉर्म में नहीं चल रहे हैं। मुझे लगता है कि इस मैच में ये रन करने वाले हैं, इसलिए मैं इस चीज़ को डाल रहा हूँ। नंबर टीम पर हैं जो मतलब की प्लेयर्स में मैंने डाला है एडम हॉस। नंबर चार पर हैं कॉलिन ग्रैंडहोम। नंबर पाँच पर हैं वैस अगर। नंबर छः पर हैं राशिद खान। यानी चार बल्लेबाज प्लस दो गेंदबाजों को हमने की प्लेयर्स में रखा है एडिलेड की तरफ। दूसरी तरफ राइट साइड में आपको दिख रहा होगा Perth Scorchers, इसमें भी हमने छः लोगों छः मतलब प्लेयर्स को रखा है की प्लेयर्स के तौर पर। की प्लेयर्स आप लोगों को मदद करेंगे DREAM11 वगैरह बनाने के लिए, तो जो भी भाई भी DREAM11 वगैरह बनाते हैं तो वो यहाँ से अपने प्लेयर्स पिकअप कर सकते हैं। Adam Lyth, Faf du Plessis, Josh Inglis, Ashton Turner, इन चारों बल्लेबाजों को मैंने रखा है की प्लेयर्स में पर्थ की तरफ से। इसमें से कम से कम तीन बल्लेबाज तो अच्छी परफॉर्मेंस देकर ही जाएंगे आपको। और एंड्रू टाई और एश्टन अगर, ये मैंने डाले हैं की की प्लेयर्स में एज अ बॉलर्स, तो ये भी आपको अच्छी गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE करें और Bell आइकन को ऑन कर लें, जिससे कि कोई भी notification हो आपको ज़रूर मिले। सबसे ज़रूरी चीज़, विनिंग टीम अगर आपको चाहिए तो आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर ज्वाइन कर लो। किसी भाई को ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है तो हमारा आपकी स्क्रीन पर Whatsapp नंबर है, स्क्रीनशॉट ले लो, सेव कर लो, चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे। हम आपको Whatsapp पर भी टेलीग्राम का लिंक शेयर कर देंगे और वहाँ भी आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।